तो चलिए सबसे पहले हमने न्यूज़ और अपडेट पे आ चुके हैं। आज ही का लेटेस्ट और ताज़ा अपडेट है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, शॉर्टकट तरीके से आप लोग को पूरा जानकारी देने वाले हैं। आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप लोग को बता दें, कुछ इस प्रकार से नोटिस है, रद्द एस टी दोबारा तीन माह बाद होगी। बिहार बोर्ड ने हाई कोर्ट को बताया है कि रद्द हुई एस टी की परीक्षा दोबारा जो है तीन माह बाद यहाँ पे होने वाली है। इसी के साथ हाई कोर्ट ने बोर्ड को यहाँ पे आदेश देते हुए कहा है कि अभी रद्द हुई परीक्षा की ओ एम आर सीट नष्ट ना करे। तो ओ एम आर सीट जो है वो नष्ट ना करने का जो यहाँ पे आदेश दिया है हाई कोर्ट ने बोर्ड को, ठीक है। इसी के साथ पूरी अपडेट आप लोग को बताना चाहेंगे। बिहार बोर्ड ने पटना हाई कोर्ट को बताया है कि तीन महीने बाद एस टी यानी कि राज्य शिक्षक पात्रता परीक्षा लेने की तैयारी की जा रही है। तो गड़बड़ी के चलते बोर्ड ने हाल ही में यह परीक्षा रद्द की है। परीक्षा पिछले साल हुई थी, वही जो है बुधवार को हाई कोर्ट ने नए सिरे से परीक्षा लेने के बिहार बोर्ड के लिए बिहार बोर्ड के निर्णय को चुनौती देने वाली याचिका पर जो है सुनवाई कर रहा था। तो याचिका जो है पंकज कुमार सिंह व अन्य की दायर की हुई है। तो जस्टिस जो है अनिल कुमार सिन्हा ने बोर्ड को निर्देश दिया है कि फिलहाल पिछली परीक्षा की ओएमआर सीट उत्तर पुस्तिका नष्ट ना नहीं जो है की जाए। तो बोर्ड के वकील ने कोर्ट से कहा है कि तीन महीने बाद नए सिरे से इस जो है परीक्षा को लेने की तैयारी की जा रही है। तो अभी इस जो है रिट याचिका की कॉपी उन्हें नहीं मिली है। कोर्ट ने सभी पक्षों को जो है कागजात के आदान प्रदान के लिए दो दिन की जो है मोहलत दी है। इस मामले पर आगामी जो है सुनवाई छः जून को होनी है। तो देख पाएंगे कोर्ट ने जो है सभी कागजात का आदान प्रदान जो है के लिए दो दिन की मोहलत दी है। तो आज जो है चार जून है, ठीक है। इसी के साथ छः जून को एक बार फिर से जो यहाँ पे अगली सुनवाई होनी है, तब जाके पूरी अपडेट पूरी मामला एक बार फिर से जो है उजागर होके आएगी। अभी तक के लिए आप लोग का इतना इन्फॉर्मेशन था जो कि आप लोग को शॉर्टकट तरीके से बता दिए। इस न्यूज़ नोटिस को डाउनलोड करने के लिए हमारे फेसबुक पेज में visit कीजिए, Link हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं फेसबुक पेज का। फेसबुक पेज में जाके लाइक कीजिए फेसबुक पेज को और इस पेपर को डाउनलोड कर लीजिए। इसी और इसी तरह इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हो तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे साथ जुड़े रहिए, बने रहिए। आगे की इन्फॉर्मेशन आप लोग इसी तरह मिलती रहेगी।